एग्ज़ाम का Time Table Jari kar diya gaya hai और Time Table को अच्छे से समझने के लिए दो तीन बातें हमको समझना होगा। उन बातों को समझने के लिए अभी हम नोटपैड पे दो तीन बात लिख के रखे हैं, जिसको हम समझ के Time Table ITI exam का अच्छे से समझ पाएंगे। तो यह पहला नंबर पे जो आपको दिख रहा है वो दिखा रहा है कि Annual System, Annual System का Exam 2018 से जिन बच्चों ने ITI में एडमिशन लिया है वो Annual System के अंतर्गत आएंगे और 2018 से पहले जिसने भी एडमिशन लिया है वो Semester System में आएंगे। दो सिस्टम अभी चल रहा है। तो अभी हम पहला नंबर में बात कर रहे हैं कि जो भी Annual System में हैं, जो लड़के Annual System में हैं, तो Annual System में दो वर्ष का कोर्स है और एक वर्ष का कोर्स है। तो दो वर्ष के कोर्स वाले स्टूडेंट जिनका एडमिशन 2019 में हुआ था, उनके Exam दिसंबर में होंगे या Time Table उनके लिए नहीं है। मतलब दो वर्ष का जो कोर्स है फीटर इलेक्ट्रीशियन, और वो लड़के अगर 2019 में एडमिशन लिए हैं तो उनके लिए इस Time Table में उनका जिक्र नहीं है। उनका जिक्र कब होगा? उनका जिक्र होगा दिसंबर में, उनका Exam दिसंबर में होगा दो साल के लिए। लेकिन Annual System में 2019 में एडमिशन लिए हैं लेकिन एक साल के लिए लिए हैं, जैसे वेल्डर ट्रेड में लिए होंगे, मोल्डर में लिए होंगे, सीट मेटल में लिए होंगे, कारपेंटर में लिए हैं, उनका Exam का डिटेल इस Time Table में उनके बारे में दिया गया। दूसरी बात जो समझना वो Annual System वाला में कि फर्स्ट ईयर का बैक पेपर 2018 में जो विद्यार्थी एडमिशन लिया होगा तो 2019 में Exam दिया होगा, लेकिन किसी कारणवश Exam नहीं दे पाया होगा या Exam दिया होगा लेकिन फेल कर गया होगा, उन बच्चों का भी इस Time Table में जिक्र है। क्या Time Table में जिक्र है? थ्योरी पेपर, एम्प्लॉयबिलिटी स्किल या वर्कशॉप कैलकुलेशन जो भी पेपर होगा वो 11 नवंबर से अठारह नवंबर के बीच है, जो आपको Time Table में दिखेगा। तीसरी बात है जो ध्यान देने वाली बात है, सेकंड ईयर का पेपर, वह थ्योरी हो या वर्कशॉप हो, सेकंड ईयर का पेपर जो थ्योरी हो वर्कशॉप हो, 11 नवंबर से 18 नवंबर के बीच वो भी होगा Annual System होगा। अब सबसे ज़रूरी बात है इस पीडीएफ को समझने के लिए वो ये है, नोट इसलिए लिख दिए हैं, पहला कि Annual System का जो भी Exam होगा वो ऑनलाइन होगा, जिसको हम लोग सीबीटी कहेंगे। सीबीटी का फुल फॉर्म होगा computer based test. Clear? Annual System का Exam Online होगा, ठीक है। अब फिर दूसरा नंबर, Semester System का Exam Offline होगा। क्लियर? अगर यहाँ बात क्लियर हुआ तो अब हम पीडीएफ पे देख लेते हैं और उसको अच्छे से समझ लेते हैं Time Table को।
अब Time Table पे थोड़ा नज़र डाल लेते हैं। देखिए, Time Table के लिए जो पीडीएफ जारी किया गया है डिपार्टमेंट की तरफ से, वो जारी किया गया 18/9/2020 को। इसमें क्या किया गया है कि Annual System का जो Exam होगा Annual System का जो एग्ज़ाम होगा वो सीबीटी पे आधारित होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट पे आधारित होगा। कब से है? दो ग्यारह, दो नवंबर से एग्ज़ाम चालू होगा सुबह दस बजे से। फर्स्ट ईयर, फर्स्ट ईयर के बच्चों के लिए होगा। पेपर कौन है? For engineering drawing. Second पाली में किनका होगा? सेकंड पाली में होगा सेकंड ईयर के बच्चों के लिए इंजीनियरिंग ड्राइंग है ऑल ट्रेड के लिए, ठीक है। फिर आगे देखते हैं, आगे देखते हैं, आगे में तीन तारीख का जो मेंशन है वो आपको ऑनलाइन वाले में क्लियर होगा। अभी इसमें देख लेंगे चार तारीख से छः तारीख के बीच में, चार नवंबर से छः तारीख, छः नवंबर के बीच में आपका ट्रेड प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम होगा फर्स्ट ईयर वालों के लिए, क्लियर है। और सात से दस, सात नवंबर से दस नवंबर के बीच में साढ़े नौ बजे से सेकंड ईयर के बच्चों का ट्रेड प्रैक्टिकल होगा। ये आईटीआई तय करेगा कि फर्स्ट ईयर में किनका किनका पहले होगा, किनका किनका बाद होगा, क्लियर। उसके बाद अब आ जाते हैं ग्यारह तारीख से लेके अट्ठारह तारीख के बीच में। बच्चों के लिए ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है, ये पहली बार हो रहा है ग्यारह तारीख से ग्यारह तारीख से अठारह तारीख के बीच में आपका वेडनेसडे से वेडनेसडे सीबीटी एग्ज़ाम होगा, कंप्यूटर पे आधारित एग्ज़ाम होगा। तो इसके एग्ज़ाम के बारे में जो भी डिटेल है, जैसे कि कौन सा सेंटर रहेगा आपका, कौन सा पेपर होगा, किस क्या टाइमिंग होगा पेपर का, ये सब कुछ आपको जब एडमिट कार्ड मिलेगा, उसको हॉल टिकट भी कहते हैं, उसमें सब प्रिंटेड रहेगा, ताकि आप आसानी से देख के अपने एग्ज़ाम सेंटर पे जाके उस दिन उस सब्जेक्ट का एग्ज़ाम दे पाए। तो Annual System अब कंप्यूटर बेस्ड पे होगा, क्लियर। ये हो गया इतना तक। फिर अगला पेज को हम लोग देखते हैं, इंजीनियरिंग ड्राइंग। फिर सेकंड हाफ में, सेकंड हाफ में, सेकंड हाफ है ढाई, ढाई बज के, दो बज के तीस मिनट में पेपर थर्ड क्या होगा, इंजीनियरिंग ड्राइंग, क्लियर है। उसके बाद इस तरफ देखिएगा, उसी समय आपका दस बजे सेकंड सेमेस्टर वालों का होगा। सेकंड सेमेस्टर में कौन आएंगे? वो लोग आएंगे जिनका एग्ज़ाम नहीं दे पाए हैं या जो किसी पेपर में फेल हो गए हैं, उनका होगा सेमेस्टर वाला में इंजीनियरिंग ड्राइंग। ठीक ढाई बजे से सेकंड ईयर वाला का इंजीनियरिंग ड्राइंग होगा, ठीक उसी समय सेमेस्टर वालों का थर्ड सेमेस्टर थर्ड का इंजीनियरिंग ड्राइंग होगा। फिर तीन तारीख को देखेंगे, तीन तारीख को देखेंगे, तीन तारीख को, तीन तारीख को देखेंगे, तीन तारीख में सिर्फ सेमेस्टर वाला फोर्थ सेमेस्टर का, फोर्थ सेमेस्टर का आपको इंजीनियरिंग ड्राइंग होगा, क्लियर है। फिर अगला चार तारीख को देखेंगे तो चार तारीख को देखते हैं ट्रेड प्रैक्टिकल है फर्स्ट ईयर वालों के लिए, और सेमेस्टर वालों के लिए भी फर्स्ट ईयर का, पहला सेमेस्टर वाला का भी ट्रेड प्रैक्टिकल है, जो आपके संस्थान में होगा, जो आपसे संबंधित आईटीआई है जहां से आपका एडमिशन है वहीं पे ये होगा। फिर उसी तरह आगे देखते हैं तो पाँच तारीख को देखते हैं ट्रेड प्रैक्टिकल होगा सेकंड सेमेस्टर वालों के लिए। छः तारीख को देखते हैं तो ट्रेड प्रैक्टिकल होगा आपको सेकंड ईयर वालों के लिए, और आप यहाँ पे देखिएगा सेमेस्टर वालों को एक एक दिन दिया गया, थर्ड, थर्ड सेमेस्टर का प्रैक्टिकल एक दिन, फोर्थ सेमेस्टर का प्रैक्टिकल एक दिन। लेकिन जैसे ही आप ध्यान दीजिएगा इस तरफ वाला, इस तरफ वाला में देखिएगा तो देखिए फर्स्ट सेमेस्टर को दो दिन दिया गया प्रैक्टिकल में, सेकंड सेमेस्टर को दो दिन दिया गया, बैक वालों को बस एक एक दिन दिया गया है। इस तरह सात ग्यारह तक एग्ज़ाम कंप्लीट यहाँ तक होगा। फिर आठ संडे पड़ जा रहा है, नौ से दस, नौ और दस, नौ से दस, ये जो नौ से दस है इसमें आपका प्रैक्टिकल एग्ज़ाम होगा डुअल सिस्टम का। क्लियर। अब तीसरा पेज हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं। तीसरा पेज में क्या है, तीसरा पेज में है ग्यारह तारीख से चालू हो रहा है। ग्यारह तारीख को पेपर वन रहेगा ट्रेड थ्योरी, ठीक है, और सेमेस्टर वालों का भी ट्रेड थ्योरी होगा। और ढाई बजे से पेपर टू होगा डुअल सिस्टम वालों के लिए और सेमेस्टर वालों के लिए पेपर टू होगा। सेमेस्टर में कौन लोग होंगे? सेमेस्टर में वही लोग होंगे जिनका एडमिशन 2018 से पहले लिए होंगे। तो वो लोग कौन होंगे? वो लोग कम होंगे, इसलिए कम होंगे कि जिनका एग्ज़ाम छूट गया होगा या जिनका आ, नंबर जो पास नहीं होंगे वो लोग सेमेस्टर में आएंगे, उनका है। क्लियर है। फिर ठीक उसी प्रकार बारह ग्यारह, बारह नवंबर को देखते हैं दस बजे से थर्ड पेपर है वर्कशॉप कैलकुलेशन और सेकंड सेमेस्टर वालों के लिए ट्रेड थ्योरी है। क्लियर। फिर सेकंड हाफ में डुअल सिस्टम वालों के लिए पेपर वन है और सेमेस्टर वालों के लिए सेकंड सेमेस्टर का पेपर टू है। फिर तेरह तारीख को देखते हैं तो तेरह तारीख को देखते हैं सेमेस्टर टू का वर्कशॉप कैलकुलेशन है और सेकंड ईयर वालों का वर्कशॉप कैलकुलेशन और सेमेस्टर वाला में थर्ड सेमेस्टर का पेपर वन है। क्या है? पेपर वन है। फिर चौदह तारीख को हॉलीडे, हॉलीडे है, दीपावली है। अब पंद्रह तारीख को संडे, सोलह को, सोलह तारीख को आपको जो ड्यूअल सिस्टम है उसमें किसी का एग्ज़ाम नहीं, सेकंड शिफ्ट में एग्ज़ाम कह रहे हैं कि डुअल सिस्टम वालों का एग्ज़ाम नहीं है और सेमेस्टर वालों का एग्ज़ाम है, तो फोर्थ सेमेस्टर का ट्रेड थ्योरी है। फिर सेकंड हाफ में उन्हीं का पेपर टू है जिसको वर्कशॉप कैलकुलेशन कहते हैं। ये पूरा डेट है, ये इस प्रकार पूरा टाइम टेबल है एग्ज़ाम का। अब आपको हम समराइज़ कर देते हैं, समराइज़ कर देते हैं। 2018 के बाद जिन्होंने एडमिशन लिया है वो आएंगे Annual System में। क्लियर है। और 2018 से पहले जिनका एडमिशन है वो आएंगे सेमेस्टर वाले में। तो सेमेस्टर वाले कम लड़के हैं। और अच्छी बात यह है कि जब आपको एडमिट कार्ड दिया जाएगा, चूँकि इसमें बहुत सा डेट है तो आप शायद कंफ्यूज हो जाइएगा, आप शायद कंफ्यूज होइएगा, तो ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होगा है।
आपको हम सिंपल सा बात बता दे रहे हैं कि एग्ज़ाम आपका चालू हो रहा है दो तारीख से, क्लियर है, दो नवंबर से, और चलेगा कब तक? अब चलेगा कब तक? सोलह तारीख तक चल रहा, सोलह तारीख अठारह तारीख तक चल रहा, क्लियर है। तो इसमें होगा क्या कि इसमें होगा कि जो Annual System वाले लोग हैं वो ये जान लें कि उनका इंजीनियरिंग ड्राइंग ऑफलाइन होगा, प्रैक्टिकल का जो होता है एग्ज़ाम वो ऑफलाइन होगा, बाकी बच गया ट्रेड थ्योरी का, इंजीनियरिंग ड्राइंग का और एम्प्लॉयबिलिटी स्किल, ये उनका ऑनलाइन होगा। और ऑनलाइन होगा कहाँ पे होगा, सेंटर कहाँ पड़ेगा, कितने बजे होगा, ये सब मेंशन रहेगा उनके एडमिट कार्ड, उसी का दूसरा नाम है हॉल टिकट। वो उनको जैसे ही जारी होगा तो क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे शायद उनको कुछ कन्फ्यूजन हो भी जाए तो वो डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में कमेंट करें तो हम उनको बता देंगे, लेकिन वो निश्चिंत रहें, बस इतना जाने कि एग्ज़ाम उनका नवंबर में होने जा रहा है और उनको जो एडमिट कार्ड मिलेगा जिसको हॉल टिकट भी कहते हैं उसमें पूरा डिटेल रहेगा ताकि बच्चे कंफ्यूज ना हो, ठीक है। और इससे जुड़ा कोई भी अपडेट आएगा तो हम वीडियो बना देंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank.